Hello viewers, आपका फिर से welcome है fashion fire चैनल में। और इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं गोटा पट्टी वाले बहुत ही सुंदर और स्टाइलिश नेक यानी गले के डिज़ाइन। इससे पहले हमने आपको दिखाए हैं सिंपल neck design, लेकिन इस वीडियो में आपको गोटा पट्टी वाले neck design देखने को मिलेंगे। अगर आप अपने सिंपल सूट में इन गोटा पट्टी वाले neck design में से किसी भी डिज़ाइन को ऐड कर लेती हैं तो यकीन मानिए आपका सिंपल सूट भी डिज़ाइनर सूट बन सकता है। यानी अगर आप प्लेन सूट बना रही हैं और प्लेन सूट में आप neck design जो है वो गोटा पट्टी वाली लगा लेती हैं तो यकीन मानिए आपका पूरा सिंपल सूट, पूरा प्लेन सूट बिल्कुल यूनिक हो जाएगा और आप उस प्लेन सूट को, उस सस्ते सूट को बहुत ही ज़बरदस्त और हेवी सूट बना सकती हैं। और उस सूट को आप कहीं भी पार्टी या मीटिंग या फंक्शन वगैरह में आराम के साथ में पहन सकती हैं। ये तो आपको मालूम है कि सभी तरह के सूट में, सभी तरह की ड्रेस में सबसे अहम हिस्सा होता है नेक यानी गले का डिज़ाइन। अगर किसी का सूट प्लेन है और उसमें neck design यानी गले का डिज़ाइन अच्छा लगा हुआ है तो वो प्लेन सूट भी neck design की वजह से बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक लगता है। लेकिन अगर किसी का सूट ऐसा है कि उसके ऊपर बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम किया गया है लेकिन उसका neck design अच्छा नहीं है तो यकीन मानिए वो हैवी सूट भी बिल्कुल अजीब दिखाई देगा अगर उसकी neck design अच्छी नहीं है। और इसीलिए आपने देखा भी होगा बहुत सारी बड़ी-बड़ी एक्ट्रेस को कि जो प्लेन सूट पहनती हैं, यानी उनका सूट, उनकी ड्रेस बिल्कुल प्लेन होती है, लेकिन उनका neck design बिल्कुल यूनिक होता है, बहुत ही अजीब होता है, जिसकी वजह से उनकी पूरी ड्रेस ज़बरदस्त लगती है। और जब वो उसको ट्राई करती हैं, पहनती हैं, तो उनका लुक बहुत ही ज़बरदस्त और स्टाइलिश हो जाता है और उनकी खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। इसलिए जब भी आप अपना कोई नया सूट खुद बनाएं या अपने टेलर मास्टर से बनवाने की सोचें तो सबसे पहले आप अपने सूट की नेक यानी गले के डिज़ाइन के ऊपर अच्छे तरीके से जानकारी हासिल करें। यानी आपके जो सूट आप बनाने जा रही हैं उस सूट में किस तरह का neck design अच्छा लगेगा। अगर आपने उस सूट के हिसाब से जो आप बनवाने जा रही हैं neck design अच्छा सेलेक्ट कर लिया और सूट में कोई कमी भी रह गई तो यकीन मानिए वो कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी अगर आपका neck design अच्छा होगा। और neck design के साथ साथ आप थोड़ा सा ध्यान स्लीव डिज़ाइन पर भी दे लें, यानी बाजू के डिज़ाइन पर भी दे लें। और अगर आपको गोटा पट्टी वाली ड्रेस देखनी है तो उसका हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल पर जाकर उसका वीडियो भी देख सकती हैं।